हेलो दोस्तों, एक नए सेशन में आप सभी का स्वागत है और आप लोगों के लिए एक काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सूचना है, ठीक है। ये क्या है तो सूचना है, और ये सूचना दोस्तों BSPHCL के तरफ से है। किसके तरफ से? तो BSPHCL जो मामला यानी कि कोर्ट गया था, क्या है मामला जो कोर्ट गया था उसमें क्या आज का डेट था यानी कि उनतीस जुलाई, और उनतीस जुलाई को सुनवाई होने वाला था। और सुनवाई में क्या हुआ आप लोग वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे यानी कि दो मिनट पहले का पोस्ट है और आज का ही पोस्ट है बिहार तक का, आप लोग देख लीजिएगा, वहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा। सीधा सीधा है कि आज का जो जजमेंट आने वाला था सुप्रीम कोर्ट, हम हम लोग ऐसा सोचे नहीं थे कि इस प्रकार का जजमेंट आएगा, ठीक है, इतना घटिया जजमेंट आएगा। क्योंकि जब कोर्ट की बात है तो समझ सकते हैं यानी कि डेट पे डेट, अगर कोर्ट की बात है, ठीक है, अगर कोर्ट की बात है तो यानी कि डेट पे डेट देता चला जाएगा, है ना, डेट पे डेट देता चला जाएगा, सुनवाई की बात ही नहीं है भाई। जब कोर्ट में कोई भी मामला चला जाता है तो सुनवाई होता ही कहाँ है, यानी कि एक घंटा, दो घंटा, पाँच घंटा, दो दिन, पाँच दिन, एक महीना के अंदर कोई सुनवाई होता ही नहीं है, ठीक है। तो जब ये मामला गया सुप्रीम कोर्ट, तो उसमें क्या हुआ कि देखिए आप लोग, बिहार सरकार को सुप्रीम कोर्ट से मिला झटका। अब रही बात, देखिए ये झटका मिला नहीं है, ये झटका जो है मिलवाया गया है, ठीक है। ये झटका जो है, जो केंद्र सरकार है और जो राज्य सरकार है, यानी कि बी बीजेपी और साथ ही साथ यानी कि नीतीश कुमार का जो पार्टी जो बिहार में चल रहा है और केंद्र में जो यानी कि बीजेपी का पार्टी है, वो दोनों के संगठन से ये ऐसा हुआ है। क्योंकि ये मामला जो था यानी कि क्या हुआ था कि पाँच पचास परसेंट और पैंसठ परसेंट आरक्षण वाली बात जो है दोस्तों, इसे यानी कि सुप्रीम कोर्ट खारिज कर दिया था। कब खारिज कर दिया था? तो सुप्रीम कोर्ट जब खारिज किया था दोस्तों, जब नीतीश कुमार जो है तेजस्वी के साथ थे, यानी कि सरकार में, यानी कि जब सरकार में थे तेजस्वी के साथ, तब यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया था। और जब बीजेपी में आया, ठीक है, जब बीजेपी में आ गया नीतीश कुमार बाबू, देखिए समझिएगा, जब नीतीश कुमार बाबू बीजेपी में आ गया तो क्या हुआ कि अब अब चला गया मामला कोर्ट में, अब वो चला गया मामला कोर्ट में। और जब कोर्ट में मामला गया तो दोनों का सरकार यानी कि जुड़वा है, ठीक है। तो जब जुड़वा है तो सरकार के निर्देश, दिशा निर्देश के हिसाब से ही कोर्ट भी चलता है। जब ये तो पक्का हो गया भाई, आज से ये पक्का हो गया कि सरकार के निर्देश दिशा से ही कोर्ट चलता है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं, ये सीधा सीधा बात है। बिहार सरकार को सुप्रीम कोर्ट से मिला झटका। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट पटना high court के उस आदेश पर रोक लगाने से इनकार कर दिया जिसमें यानी कि बिहार सरकार द्वारा पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण में 50 प्रतिशत से पैंसठ प्रतिशत आरक्षण के प्रस्ताव को रद्द कर दिया था। देखिए क्या कर दिया था, तो रद्द कर दिया था, ठीक है। ये क्या है, तो रद्द कर दिया था, समझिएगा ये क्या है, तो रद्द कर दिया था, ठीक है, ये रद्द कर दिया था, यहाँ तक रद्द कर दिया था मामला, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट के मामले में मामले को सितंबर में विस्तृत सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया गया है। कहने का मतलब यहाँ सीधा सीधा ये हुआ, ये जो डेट दिया गया है दोस्तों, ठीक है, ये अगला डेट दिया गया है। और अगला डेट कब दिया गया है, तो सितंबर में दिया गया है, ठीक है, सितंबर में दिया गया है, ठीक है। अब क्या होगा, सितंबर के बाद फिर से वो नेक्स्ट डेट मिलेगा, ठीक है, नेक्स्ट डेट मिलेगा, तो मामला कब चला जाएगा, नवंबर में चला जाएगा, ठीक है। नवंबर में होने के बाद फिर एक डेट मिलेगा, क्या है, फिर एक डेट मिलेगा, तो मामला कब चला जाएगा, फिर जनवरी में, फिर जनवरी आएगा तो फिर एक डेट मिलेगा। अब जाते जाते मामला आ गया यानी कि चुनाव का। अब जनवरी जब पहुंच गए हैं तो मामला चलने वाला है चुनाव का, और जब चुनाव का मामला चलेगा तो उस टाइम क्या होगा, इसको फिर से जो है कोई सुनवाई नहीं, डायरेक्टली जिस डेट दिया है उसी दिन खारिज कर दिया जाएगा, कोई जजमेंट नहीं आएगा। ये जजमेंट आएगा कि इस केस को हम खारिज कर रहे हैं सीधा सीधा, ठीक है। क्योंकि जब कोई भी कार्य दो व्यक्ति के संगठन यानी कि मिलाप से होता है तो उसमें यानी कि कुछ इधर उधर की बात है ही नहीं भाई। जब ये मामला कोर्ट में गया और जब कोर्ट इसे खारिज कर दिया था तो फिर अगली सुनवाई की बात है क्या। तो आप समझ सकते हैं ये जो चाल चलवन है वो सरकार की ही चाल चलवन है। तो आप लोग इस मुद्दा को ज़रूर समझिएगा, ठीक है। और साथ ही साथ अब स्टूडेंट को क्या करना पड़ेगा, ये न्यूज काफ़ी जो है हद तक जो है स्टूडेंट के खिलाफ ही है। तो अब स्टूडेंट को क्या करना पड़ेगा, तो स्टूडेंट को दोस्तों जो है अब जो है तैयारी ही करना पड़ेगा, उसके अलावा तो कुछ है नहीं। अब अगला उपाय भी क्या है, मैं क्या बोलूँ समझ ही नहीं आ रहा है। तो आप लोग जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि सभी को मालूम हो सके कि अब क्या होगा, ठीक है। अब कुछ नहीं होगा भाई, अब जो है नेक्स्ट डेट पे ये जो एग्ज़ाम की बात है तो एग्ज़ाम जो है 2025 से पहले होने वाला नहीं है। 2000 ठीक है 25 से पहले एग्ज़ाम जो है BSPHCL का एकदम नहीं होने वाला, ये ध्यान में आप लोग रख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए यही एक न्यूज, छोटा सा न्यूज इन्फॉर्मेशन के साथ हम आप लोग बीच उपलब्ध थे। तो चलिए मिलते हैं एक नए सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।